नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Ganpati Dharma Sanmarg. E name horoscope 2022। E नाम होरोस्कोप 2022। ई नाम वालों का राशिफल 2022 में क्या कहता है? अगर आपको अपने जन्म का तिथि मालूम नहीं है तो आप अपने नाम के पहले लेटर से ये जान सकते हैं कि आने वाला साल आपके जीवन में कितनी खुशियाँ लेकर आएगा, कितनी चुनौतियाँ लेकर आएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। अगर आपके नाम का पहला लेटर ई है, यानी ई लेटर से आपका नाम शुरू होता है, तो आपके पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, दाम्पत्य जीवन, करियर, नौकरी, व्यापार, स्वास्थ्य, तमाम चीज़ें, खासकर जो विद्यार्थी हैं, कैसा रहेगा। तो चलिए 2022 की बात करने के पहले एक और बात जान लें। अगर हम न्यूमरोलॉजी की माने तो ई लेटर जो है वो अंक पाँच के अंतर्गत आता है और अंक पाँच बुध ग्रह का होता है, साथ ही कृतिका नक्षत्र में आता है। इनके स्वामी सूर्यदेव हैं और वृषभ राशि के अधीन जो कृतिका नक्षत्र है। लेकिन ई लेटर का स्वामी शुक्र है। इसका मतलब ये हुआ कि ई लेटर वाले लोगों के लिए 2022 में बुध, सूर्य और शुक्र आपको हर तरह की स्थितियां देगा। तो ई नाम वालों आपके लिए 2022, यहाँ पर देखिए अंक पाँच बुध का, सूर्य इसलिए क्योंकि अंक जो ई जो लेटर है ये यहाँ पर कृतिका नक्षत्र के अधीन है। और तो चलिए जानते हैं कि सूर्य, बुध और शुक्र से 2022 कैसा रहेगा। करियर और व्यवसाय की बात करते हैं तो 2022 में आपके लिए जो शुरुआत है ना वो बहुत अच्छा है। आप अपने दिमाग का, ज्ञान का फ़ायदा उठाएंगे, इसकी वजह से आप करियर में ज़्यादा तरक्की करेंगे और प्रयास से आपको सफलता मिलेगी। अगर आप जॉब करते हैं तो शुरुआत में ही आपका प्रभाव कार्य क्षेत्र पर बना हुआ है, जिसकी वजह से नौकरी में पद प्रतिष्ठा बढ़ेगा। बस ईमानदारी और लगन से आपको काम करना है। पदोन्नति होने के भी योग बनेंगे। अगर आप व्यापारी हैं तो वर्ष की शुरुआत में छोटे मोटे उतार चढ़ाव है, लेकिन अगर पार्टनरशिप में काम करते हैं तो बस कहा सुनी के शिकार ना हो जाए, इसका ध्यान रखिएगा। जून जुलाई के बाद आपके व्यापार में ज़्यादा तेजी आएगी और नवंबर तक जारी रहेगी। हालांकि दिसंबर आपका एवरेज रहेगा, लेकिन जून से लेकर नवंबर तक का वक्त बहुत अच्छा है। वैवाहिक जीवन की बात करते हैं तो रिश्तों पर थोड़ा ध्यान बनाए रखना है, क्योंकि जीवन साथी के साथ छोटे मोटे बहस होना, झगड़े होना, दूरियां जैसी चीज़ें हैं और इस समय घर का माहौल ना बिगड़ जाए, शांति बनाए रखें।
वैसे तो जीवन साथी का व्यवहार थोड़ा अजीब लगेगा, क्योंकि उग्रता उनके व्यवहार में है, जो रिश्तों में कहीं ना कहीं आग में घी का काम करेगा। तो आपको शांत रहना है। हालाँकि वैवाहिक जीवन में मई के महीने से, यानी कि जैसे ही गुरु और शनि का राशि परिवर्तन होगा, संतान प्राप्ति के शुभ समाचार आपको मिलेंगे और रिश्ते भी आप लोगों के मजबूत होंगे। पर जो विद्यार्थी हैं उनके लिए पढ़ाई लिखाई पर आपको मेहनत करना है, क्योंकि आप जितना मेहनत करेंगे उतना ही फल मिलेगा। अब आप सोचेंगे एक घंटे पढ़ लिए तो हो गया, नहीं, आपको दिमाग से पढ़ना है, सिर्फ किताब से पढ़ने से नहीं होगा, मेहनत करना है, जितना मेहनत उतना फल। मई, जून, जुलाई, अगस्त का जो महीना है ना, वो आपके लिए ज़्यादा अच्छा है। पढ़ाई पे फोकस भी रहेगा और चीज़ें समझ में आएगी, जिसके कारण आपके पक्ष में आएगा। अक्टूबर नवंबर के महीने में अगर आप कोई भी प्रतियोगिता परीक्षा आप देते हैं, एग्जाम में भाग लेते हैं, तो यकीनन सफलता मिलने के चांसेस बढ़ेंगे। तो उच्च शिक्षा प्राप्त कर रहे विद्यार्थियों को मेहनत के साथ मार्गदर्शन की भी आवश्यकता है। बस थोड़ा सा मानसिक रूप से शांत रहें और रोज भगवान सूर्य को प्रणाम करके गायत्री मंत्र सत्ताईस बार पढ़ें। लव लाइफ की बात करते हैं तो मध्य में शुरुआत में आपका जो लव के ऊपर ध्यान न रहकर आप अपने करियर पर या फिर आपके जो तमाम जिम्मेदारियां उस पर आप फोकस किए हुए हैं, तो ये चीज़ें कहीं ना कहीं थोड़ा सा रिश्तों में दूरियां लाएगा, पर फिर भी दिल से आप उन्हें प्यार करते हैं। और अप्रैल के महीने से चीज़ें आपके पक्ष में आएगी, थोड़ा सा एक दूसरे को समय देंगे और विश्वास भी आप लोगों का एक दूसरे पर बना रहेगा। यकीनन आप उनसे विवाह करना चाहते हैं तो वो भी नवंबर दिसंबर के महीने में हो सकता है और विवाह के बाद यात्रा भी दिखता है। तो अगर हम धन की बात करें तो जो जनवरी फरवरी का महीना है थोड़ा खर्चा बढ़ा हुआ है, लेकिन ये खर्चा शुभ कार्य में होगा, मंगल कार्य में होगा। पर हाँ, आप अपने जो आपका एक काम करने का तरीका है वो आपको आगे बढ़ाएगा, आपको फ़ायदा होगा और धन भी आएगा। इस समय साइड इनकम के लिए आप साइड बिजनेस भी कर सकते हैं। हालांकि अगर आपको कहीं पैसे इन्वेस्ट करना पड़ रहा है बिजनेस को लेकर तो आप ज़रूर कीजिए, आपको इसका बेनिफिट भी मिलेगा। स्वास्थ्य की बात करें तो शुरुआत में थोड़े से कमज़ोर हैं, तो जैसे कि बाहर का खाना पीना से आपको बचना है, नहीं तो पेट की समस्या परेशान करेगी, तो इसका आपको ख्याल रखना चाहिए। क्या करें कि सब कुछ अच्छा हो जाए? देखिए, हनुमान चालीसा पढ़कर ही पूरे साल आप दिन की शुरुआत करें तो आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। अगर हम ई नाम वालों के स्वभाव की बात करें तो ये लोग शांत होते हैं, इमोशनल होते हैं, जिम्मेदार होते हैं, इनमें साहस भरा होता है, नेतृत्व करने की क्षमता होती है और अपनी लाइफ को स्वतंत्रता के साथ जीना पसंद करते हैं। अपनी इच्छाओं को दूसरों पर लादना ना इन्हें अच्छा लगता है, ना ही ये चाहते हैं कि इनके ऊपर कोई अपनी इच्छा बेवजह लादे और किसी का भी अपने प्रति व्यवहार ये बिल्कुल पॉजिटिव चाहते हैं। इनका एनर्जी लेवल बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि हमेशा ही बस हमेशा देखिएगा ई नाम वाले एकदम से चहकते रहते हैं, लगेगा कुछ ना कुछ करते रहे, इनको बैठे रहना पसंद नहीं है। हाँ, थोड़ा सा अपने रिश्तों के प्रति ये ईमानदार जरूर होते हैं और इसी के कारण तो इनके रिश्ते में इतना प्यार होता है, भरोसा होता है।
तो E नाम वालों के लिए ओवरऑल ये 2022 बहुत सारी खुशियाँ लेकर आ रहा है।
तो खुशियों को कैसे पाना है, जाए और जीवन को कैसे एंजॉय करना, ये आपको बेहतर पता है। फिलहाल विदा लेंगे, धन्यवाद।